सर पता है कल मैंने बहुत दिनों बाद छत पे एक वल्चर देखा।
हाँ, वल्चर्स का दिखना काफी ज्यादा रेयर हो गया है।
हाँ सर, पर क्यों?
एक्चुअली इसके पीछे का रीजन काफी ज्यादा अपसेटिंग है।
सर ऐसा क्या रीजन है?
ये बताने से पहले इन क्रीचर्स के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। What से हमारे प्लेनेट पे वल्चर्स की बाईस स्पीशीज हैं। वल्चर्स की सबसे बड़ी स्पीशीज का नाम है सिनेरियस वल्चर्स। ये अराउंड तीन पॉइंट तीन फीट लॉन्ग और वजन में बारह पॉइंट पाँच केजी तक हैवी हो सकते हैं। और वल्चर्स की सबसे छोटी स्पीशीज का नाम है the Egyptian vultures, जिन्हें व्हाइट स्कैवेंजर्स भी कहा जाता है। ये अट्ठावन टू अठहत्तर सेंटीमीटर्स लॉन्ग और वजन में सिर्फ दो किलो की हो सकती हैं। ये बर्ड्स ना सिर्फ दिखने में मैजेस्टिक हैं, बल्कि इनका होना भी नेचर के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पर वल्चर्स की इंपॉर्टेंस समझने से पहले इस क्रीचर की कुछ अमेजिंग से फैक्ट्स जानते हैं। Fact number one, vultures have a very strong stomach. Vultures better survival के लिए सालों से अपने आप को नेचर के अकॉर्डिंग अडेप्ट करते आए हैं और ऐसा ही एक एडेप्टेशन है उनके स्टमक का बहुत ही ज्यादा पावरफुल होना। वल्चर्स के स्टमक में ऐसे एसिड्स होते हैं जो उन्हें रॉटन और खराब मीट खाने का स्ट्रेंथ देते हैं। इनफैक्ट ये एसिड्स इतने ज्यादा स्ट्रांग होते हैं कि कई साइंटिस्ट्स इन एसिड्स को बैटरी में यूज होने वाले एसिड से भी कंपेयर करते हैं। And this is very unusual. Amazing fact number two, vultures are the highest flying birds in the world. दुनिया में सबसे ज्यादा ऊंचाई तक उड़ान भरने वाले बर्ड्स में से एक बर्ड वल्चर भी है। In fact the Rueppell's griffon vulture को दुनिया का हाईएस्ट फ्लाइंग बर्ड भी कहा जाता है। इंटरेस्टिंगली हिस्ट्री में एक फेमस इंसिडेंट भी हुआ था जिसमें सैंतीस हज़ार फीट की ऊंचाई पे उड़ रहे एयरक्राफ्ट के साथ एक रूपेल्स ग्रिफिन वल्चर टकरा गया था। Amazing fact number three, king vultures are the most colourful vultures. क्या आपने कभी रेड, ब्लू, ऑरेंज या पर्पल कलर की बर्ड को देखा है? Rarely, right? पर किंग वल्चर्स नाम की ये वल्चर स्पीशीज ये सारे कलर्स में होते हैं। इनफैक्ट किंग वल्चर्स के सिर्फ हेड और नेक के रीजन में ही ये सारे कलर्स देखने को मिल जाते हैं और ये इनको ना सिर्फ वल्चर्स में यूनिक बनाता है बल्कि एंटायर बर्ड किंगडम में भी एक अलग पहचान दिलाता है। Amazing fact number four, vultures use their own urine as disinfectant. Vultures urohidrosis नाम का एक प्रोसेस फॉलो करते हैं जिसमें अपने ही पैरों के ऊपर यूरिनेट कर देते हैं। ये ऐसा तभी करते हैं जब मौसम ज्यादा गर्म हो। वल्चर्स खुद को कूल करने के लिए तो अपनी यूरिन का यूज करते ही हैं, साथ ही अपनी यूरिन को अपने लेग्स पे ग्रो हो रहे बैक्टीरिया को क्लीन करने के लिए भी यूज करते हैं, क्योंकि इनके यूरिन में हाई लेवल्स ऑफ एसिड होता है जो इनके लिए एक परफेक्ट डिसइंफेक्टेंट का काम करता है। Amazing fact number five, vultures are bald for a reason.
Vultures की ज्यादातर स्पीशीज के गले और सर पे फेदर्स नहीं होते, जो दिखने में काफी अजीब होता है क्योंकि गले और सर के अलावा उनकी बाकी पूरी बॉडी फेदर्स से कवर्ड होती है। पर इनके हेड और नेक पे फेदर्स ना होने का रीजन इनकी ईटिंग हैबिट्स हैं। ये मोस्टली डेड और डिकेइंग एनिमल्स पे फीड करते हैं, जिनमें बैक्टीरियाज और दूसरे पैरासाइट्स ग्रो होते रहते हैं। तो अगर वल्चर्स के नेक और हेड में फेदर्स होते तो ये बैक्टीरियाज इजीली उनके कांटेक्ट में आ जाते, जो वल्चर्स के लिए काफी ज्यादा अनहेल्दी हो जाता। इन सारे पॉइंट से ये तो क्लियर हो गया कि वल्चर्स कितने अमेजिंग क्रीचर हैं, पर अब समझते हैं कि हमारे प्लेनेट पे इन वल्चर्स की इंपॉर्टेंस क्या है। Importance number one, vultures are cleanliness experts of nature. Vultures nature के one of the efficient and fast cleaners हैं। वल्चर्स दूसरे एनिमल्स के डेड रिमेन्स पे ही फीड करते हैं। वल्चर्स डेड बॉडीज को खा के कई सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं, जैसे कि रॉटिंग और डिकेइंग एनिमल्स को खा के दूसरे एनिमल्स तक किसी भी इंफेक्शन या डिसीज के स्प्रेड को रोकना और साथ ही एनवायरनमेंट को क्लीन और फ्रेश रखना भी इनका काम है। अपने इस फंक्शन की वजह से ये डेंजरस डिसीजेस जैसे कि रेबीज और जूनोटिक डिसीजेस को स्प्रेड होने से रोकते हैं। Importance number two, vultures save water bodies from contamination. Scientist का मानना है कि नेचुरल हैबिटेट में वाटर बॉडीज के आसपास कई बार एनिमल्स मर जाते हैं और जब ये स्लोली डिके होने लगते हैं तो ये अपने आसपास की वाटर बॉडीज को भी बैक्टीरियल और फंगल ग्रोथ का बढ़ावा देते हैं, जिससे वाटर बॉडी पे डिपेंडेंट दूसरे एनिमल्स बीमार पड़ सकते हैं। और इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं वल्चर्स, क्योंकि वल्चर्स जल्दी से जल्दी और बहुत ही एफिशिएंटली इन डेड एनिमल्स को कंज्यूम करते हैं और वाटर बॉडीज को क्लीन और हेल्दी रखने में हेल्प करते हैं। Importance number three, vultures are infection control crew of the nature. Vultures infection control के इंपॉर्टेंट एजेंट्स हैं। डेड एनिमल्स की बॉडी में कई बैक्टीरियाज और फंगसेस ग्रो करते हैं जो कई सारी डिसीजेस स्प्रेड कर सकते हैं। ये एनिमल्स के साथ ह्यूमंस में भी ये डिसीजेस स्प्रेड कर सकते हैं। पर वल्चर्स जब इन डेड एनिमल्स को खा लेते हैं तो वल्चर्स के पेट में प्रेजेंट एसिड्स इन बैक्टीरियाज और वायरसेस को किल कर देते हैं। और ये नेचर के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन है जिसके बिना कई सारी स्पीशीज बीमार पड़ सकती हैं। पर वल्चर्स की इतनी इंपॉर्टेंस होने के बाद भी आज वल्चर्स की बाईस स्पीशीज में से चौदह स्पीशीज ग्लोबली एक्सटिंक्शन के थ्रेट को फेस कर रही हैं। इनफैक्ट आपको जान के काफी ज्यादा शॉक लगेगा कि नाइनटीन नाइंटी एट से दो हज़ार अठारह के बीच चालीस मिलियन वल्चर्स की डेथ्स रिपोर्ट की गई हैं, जिसका डायरेक्ट और इनडायरेक्ट रीजन हम ह्यूमंस हैं। एक्चुअली नाइनटीन नाइंटीज़ में डिक्लोफेनेक नाम के मेडिसिन से कैटल्स को ट्रीट किया जाने लगा था। इस मेडिसिन को कैटल्स में पेन, इन्फ्लेमेशन और फीवर जैसे डिसीजेस को ट्रीट करने के लिए यूज किया जाता था। और जब इन कैटल्स की डेथ हो जाती थी तो वल्चर्स इनको खाते थे और फूड के फॉर्म में जब डिक्लोफेनेक वल्चर्स के अंदर जाता था तो कुछ ही घंटों के अंदर वल्चर्स को किडनी फेलियर हो जाता था और वो मर जाते थे। हमने हंड्रेड्स ऑफ वल्चर्स को ऐसे ही लूज किया है। फाइनली दो हज़ार छह में ये मेडिसिन तो बैन हो गई, पर वल्चर की पॉपुलेशन अभी तक वापस ट्रैक पे नहीं आ पाई है। आज vultures habitat loss, lack of food, pesticides के यूज और क्लाइमेट चेंज की वजह से थ्राइव नहीं कर पा रहे, जो नो वंडर nature में एक बहुत ही बड़ा इंबैलेंस क्रिएट कर रहा है। और हम सबको इस क्राइसिस के बारे में कॉन्शियस और सेंसिटिव होना जरूरी है, और इसका पहला स्टेप है इन्फॉर्म्ड रहना। तो अगर आपको लगता है कि आपने इस वीडियो से कुछ नया सीखा, तो कोशिश करिएगा कि ज्यादा से ज्यादा लोगों को vultures की इंपॉर्टेंस के बारे में पता चले, सो that ज्यादा से ज्यादा लोग vultures को सेव करने में साथ आ पाएं। That's it for this video. See you next Sunday.